नमस्कार दोस्तों, सुरेन हिंदी क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम RPSC first grade के नए पाठ्यक्रम में शामिल कहानी पुरस्कार के बारे में पढ़ेंगे। पुरस्कार जयशंकर प्रसाद के चौथे कहानी संग्रह आंधी, जो 1931 में प्रकाशित हुआ था, में संग्रहित है। ये हमें ध्यान में रखना है कि पुरस्कार जो कहानी है ये जयशंकर प्रसाद के चौथे कहानी संग्रह आंधी में संग्रहित है, जो 1931 में प्रकाशित हुआ था। कहानी का मूल उद्देश्य, कहानी का मूल उद्देश्य जो इसमें लिखा हुआ है वो किसी प्रश्न का उत्तर जो है वो हो सकता है। व्यक्तिगत प्रेम तथा राष्ट्र प्रेम की मर्यादा का निर्वाह, ये कहानी का मूल उद्देश्य है। व्यक्तिगत प्रेम तथा राष्ट्र प्रेम की मर्यादा का निर्वाह, यानी जो मधुलिका इसकी जो नायिका है वो व्यक्तिगत प्रेम को भी निभाती है तथा राष्ट्र प्रेम की मर्यादा का निर्वाह भी करती है। ये इस कहानी का मूल उद्देश्य है, जो कि एक प्रश्न का उत्तर जो है वो हो सकता है। हमें इस बात को ध्यान में रखना है। कथानक और सारांश, कथानक और सारांश में हम पढ़ें कि कौशल प्रदेश, ये हमें ध्यान में रखना है कि मधुलिका जो है वो कौशल प्रदेश की है। कौशल प्रदेश में एक वर्ष में एक बार कृषि महोत्सव होता है, यानी एक वर्ष में एक बार कृषि महोत्सव का आयोजन होता है। और इसमें होता क्या है कि राजा एक दिन के लिए कृषक बनता है, राजा एक दिन के लिए कृषक बनता है और उस दिन जिसकी भूमि का चयन होता है वह भूमि या खेत राजा की हो जाती है। जिस दिन कृषि महोत्सव होता है उस दिन राजा एक दिन के लिए किसान बनता है और किसी एक की खेत, खेती का खेत का चयन करता है और वह खेत हमेशा के लिए राजा का हो जाता है और राजा उसे पुरस्कार देता है। इस बार मधुलिका के खेत को चुना जाता है। मधुलिका वीर गति को प्राप्त वीर सेनापति सिंहमित्र की पुत्री थी। ये हमें ध्यान में रखना है कि कौशल प्रदेश की बात है, कृषि महोत्सव एक साल में एक बार होता है। वहाँ का राजा एक दिन के लिए किसान बनता है और किसी एक की भूमि का चयन करता है। जिसकी भूमि का चयन करता है वह राजा की हो जाती है और राजा उसे पुरस्कार देता है। और इस बार मधुलिका के खेत का चयन होता है। मधुलिका जो है वो वीर गति को प्राप्त वीर सेनापति सिंहमित्र की पुत्री थी। ये सिंहमित्र की पुत्री थी। महोत्सव में पड़ोसी राज्यों के राजकुमार भी आते हैं, पड़ोसी राज्यों के राजकुमार भी आते हैं। मगध का राजकुमार अरुण भी वहां होता है, जो मधुलिका के अद्वितीय सौंदर्य पर आसक्त हो जाता है, मगर मधुलिका उसके प्रेम प्रस्ताव को ठुकरा देती है और राजा के पुरस्कार को भी ठुकरा देती है। राजा उसको जो पुरस्कार देता है वो ठुकरा देती है कि मुझे अपने पुरखों की जमीन जो है वो नहीं बेचनी है। और जो मगध का राजकुमार वहां पर आया हुआ था अरुण, वो भी मधुलिका से प्रेम कर बैठता है, लेकिन मधुरी मधुलिका जो है वो उसके प्रेम प्रस्ताव को ठुकरा देती है। लेकिन मन ही मन जो है वो मधुलिका जो है उसको अरुण बीच बीच में याद आता रहता है। और इसमें आगे सारांश में लिखा हुआ है कि मधुलिका वही खेत में मधुक वृक्ष के नीचे रहने लगती है। एक पर्णकुटिका बना करके जो है वो उसमें रहने लगती है मधुक वृक्ष के नीचे। वह अरुण को चाहने लगती है और उसकी चाहत बहुत गहरी हो जाती है। कुछ समय पश्चात, यहाँ पर कुछ की जगह बहुत आएगा कि बहुत समय पश्चात अरुण मगध का, मगध से निर्वासित होकर मधुलिका के पास आता है। यानी बहुत समय के पश्चात जो है वो अरुण जो है वो मगध से निर्वासित हो जाता है और फिर वो मधुलिका के पास आता है। मधुलिका के प्रेम, मधुलिका को प्रेम में लाकर उसे राजरानी का सौपन दिखाता है और वह मधुलिका से कहता है कि आप राजा से किले के दक्षिण भाग वाली बंजर भूमि पुरस्कार में ले लो। ये बात ध्यान में रखने की है कि मधुलिका को राजरानी का सौपन दिखाता है और उससे कहता है कि आप जो है वो कौशल नरेश से, कौशल राजा से, कौशल के किले के दक्षिणी भाग वाली बंजर भूमि जो है उसको आप पुरस्कार में ले लो, क्योंकि आपने उस समय पुरस्कार नहीं लिया था, और आप इस भूमि को पुरस्कार में ले लो ताकि मैं उधर से दक्षिणी हिस्से से जो है वो कौशल की सेना पर आक्रमण करूँ और उसको पराजित करके जो है वो मैं यहाँ का राजा बनूं और आप यहाँ की रानी बन जाओगी, ताकि उधर से आक्रमण करके मैं कौशल के राज्य को जीत लूँ। मधुलिका मान जाती है, वैसा ही करती है, लेकिन जिस रात, जिस रात, लेकिन जिस रात अरुण आक्रमण की सोचता है, मधुलिका विचलित हो जाती है। ये यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि मुख्य संवेदना यहाँ पर उत्पन्न होती है कि मधुलिका अरुण की बात मान जाती है, मधुलिका दक्षिण भाग को पुरस्कार में ले भी लेती है और उसको समतल भी करवा लेती है। अरुण जिस रात आक्रमण करने की सोचता है उसी रात वह विचलित हो उठती है और सोचने लगती है कि मैं, मैं राष्ट्र के साथ ऐसा नहीं कर सकती, यानी राष्ट्र देशद्रोही नहीं हो सकती मैं, यानी अपने प्रेम के लिए जो है अपने राष्ट्र को जो है वो पराजित होते नहीं देख सकती। और वह सारी बातें राजा को बता देती है। अरुण को बंदी बना लिया जाता है, प्राणदंड दिया जाता है। मधुलिका को राष्ट्र की रक्षा हेतु, मधुलिका को राष्ट्र की रक्षा हेतु पुरस्कार मांगने को कहा जाता है। मधुलिका वह पुरस्कार में प्राण दंड मांगती है और अरुण के पास जाकर खड़ी हो जाती है। ये यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि अंत में वो भी प्राण दंड मांगती है और फिर अरुण के पास जाकर जो है वो खड़ी हो जाती है कि भाई मुझे भी प्राण दंड दे दीजिए। इस तरह वो राष्ट्र प्रेम की रक्षा भी करती है और अपने व्यक्तिगत प्रेम जो है उसको भी अंत में निभाती है कि नहीं, मुझे अब नहीं जीना है, मैंने प्रेम के साथ धोखा दिया है, इसलिए मैं इसी के साथ जो है मुझे फांसी दे दी जाए। कहानी की मुख्य विशेषताएं। अब आजकल क्या होता है कि आजकल अवधारणात्मक प्रश्न आते हैं, तो उसमें ये नहीं है कि भी मधुलिका कौन से वृक्ष के नीचे रहती थी, मधुलिका जो है, अरुण जो है वो कौन से राज्य का राजकुमार था। ये तथ्यात्मक प्रश्न नहीं बल्कि अवधारणात्मक प्रश्न आते हैं जो कि विशेषताओं से ज़्यादा सही होते हैं कि इसमें कौन कौन सी विशेषताएं बन सकती हैं। तो इस कहानी के अंदर जो है वो विशेषताओं में अतीत गौरव का गान है इसमें, यानी इसमें अतीत गौरव का गान है, अंतर्द्वंद्व का उद्घाटन है। अब देखिए उद्घाटन कैसे है, क्योंकि मधुलिका के मन विचलित हो जाता है और वो अंतर्द्वंद्व में फंस जाती है। अंत में अपने मन में जो द्वंद्व चलता रहता है वो उसको राजा के सामने उद्घाटित करती है। तो अंतर्द्वंद्व का उद्घाटन है। भाव प्रवणता है, क्योंकि वो अपने भाव भाव के अंदर जो है वो बह जाती है और अरुण की बात मान लेती है, तो भाव प्रवणता है। राष्ट्रीय भावना भी है, क्योंकि फिर वो भाव प्रवणता के साथ साथ उसकी राष्ट्रीय भावना जागृत होती है और उदात्त प्रेम की भावना भी इसमें चित्रित है कि अंत में वो अरुण के पास जाकर खड़ी हो जाती है और कहती है कि मुझे भी प्राणदंड दे दीजिए, मुझे भी नहीं जीना है। तो इस तरह से ये पांच विशेषताएं जो है वो इस कहानी की बनती हैं। मधुलिका इसकी प्रमुख पात्र है, इसलिए मधु मधुलिका के चरित्र की विशेषताएं जो है वो भी पांच विशेषताएं बनती हैं। तो मधुलिका जो है वो मातृभूमि के प्रति प्रेम रखती है, अपनी मातृभूमि को बेचती नहीं है कि मुझे पुरस्कार नहीं चाहिए, मैं अपने पूर्वजों की भूमि को जो है वो बेच नहीं सकती हूँ, राजा से पुरस्कार नहीं लेती है। और एक द्वंद्वग्रस्त नारी का पात्र है इसमें, यानी अपने आप से ही लड़ती रहती है, तो द्वंद्वग्रस्त नारी का एक पात्र है। और एक प्रेमिका के रूप में भी मधुलिका को जो है वो इस कहानी में दिखाया गया है कि वो अरुण तो प्रेम प्रस्ताव देकर चला जाता है, उसको मना भी कर देती है, लेकिन फिर भी पीछे से वो जो है उसको अरुण जो है वो याद आता रहता है। वीर अब वह साहसी कृषक बालिका भी है और एक सच्ची देश प्रेमिका भी जो है वो इसमें दिखाया गया है मधुलिका को। तो ये पांच विशेषताएं जो है वो मधुलिका के चरित्र की हैं और ये पांच विशेषताएं जो है वो इस कहानी की हैं, जो प्रश्न को यदि अवधारणात्मक प्रश्न आता है तो उसको सही करवा सकती है। ये हमें ध्यान में रखना है कि पुरस्कार जो कहानी है ये 1931 में प्रकाशित चौथे कहानी संग्रह में जो है वो संग्रहित है। तो ये इसके कुछ प्रश्न जो है वो बन सकते हैं। हम फिर मिलेंगे अच्छे वीडियो अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।